Hello students, I am akshaypandey from Englisha. इस पोम में हम सीखेंगे rhyming scheme and this is the first poem of your 10th standard written by Robert Frost. Dust of snow. Dust of snow का यहाँ अर्थ क्या है? यहाँ डस्ट मतलब वो धूल नहीं है, बल्कि इसकी मीनिंग है स्नो को झाड़ना, बर्फ को झाड़ना। डस्ट यहाँ पर किस सेंस में इस्तेमाल हुआ है? झाड़ने के सेंस में, किसी चीज़ को साफ करने के सेंस में। तो आप इस कविता की थीम तो जानते ही हैं, आइए इसके विषय में हम राइमिंग स्कीम देखें। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. Rhyming scheme कैसे पहचानते हैं? तो पोम में लिखी हुई जो लाइन होती है उसके अंत में जो शब्द होता है उस शब्द को पढ़ने में जैसी उच्चारण शैली आ रही है उसी की जैसी अगर उच्चारण शैली हमें कहीं दूसरी पंक्ति में आखिर में मिलती है तो हम कहते हैं कि ये दोनों ही आखिर के शब्द राइम कर रहे हैं। बचपन में जो राइम्स आपने पढ़ा है वही है। तो देखो यहाँ पर क्रो पढ़ रहे हैं हम, फर्स्ट लाइन का लास्ट वर्ड है क्रो, और क्रो के जैसा ही साउंड और कहाँ हमें सुनाई दे रहा है? तो थर्ड लाइन के last word that is snow, the dust of snow. तो क्रो स्नो एक जैसा सुनाई दिया तो हम कहेंगे कि क्रो और स्नो राइमिंग वर्ड्स हैं। उसी तरह मी और ट्री एक जैसे सुनाई दे रहे हैं ये दोनों शब्द, तो कहेंगे ये दोनों राइमिंग स्कीम में हैं। Heart and part rhyming words, mood and rude rhyming words. अब राइमिंग स्कीम कैसे जानेंगे? स्कीम इज इंपॉर्टेंट। स्कीम का अर्थ क्या होता है? स्कीम का अर्थ है पद्धति, सिस्टम। तो यहाँ राइमिंग स्कीम क्या है, राइमिंग सिस्टम क्या है? तो क्रो जैसे साउंड को अगर तुम ए लिखते हो, स्मॉल ए से डिनोट करते हो, तो इसके जैसा जहां जहां साउंड मिलता जाएगा सबको ए कहेंगे। और क्रो के जैसा साउंड अगर नहीं मिला तो उसको बी कहेंगे। जैसे मी का साउंड क्रो से नहीं मिल रहा तो क्रो को ए कहेंगे, मी को बी कहेंगे। स्नो क्रो के जैसा मिला तो स्नो को ए कहेंगे, और ट्री मी के जैसा मिल रहा है तो मी को हमने बी कहा था, इसलिए ट्री को भी हम क्या कहेंगे, स्मॉल बी से ही डिनोट करेंगे। तो राइमिंग स्कीम हमारे पास क्या आया? A B A B.
क्रो ए माना, स्नो ए मानेंगे। मी क्रो से अलग है इसलिए इसको बी कहेंगे, ट्री से मैच कर रहा है इसलिए ट्री वाले में बी कहेंगे। तो A B A B. Heart part, अब हार्ट ये साउंड ना तो क्रो से मिलता है ना तो मी से मिलता है, यानी ए बी जो हमने कंसिडर कर लिया उससे ये अलग है, यानी अब इसे क्या मानना होगा, सी मानना होगा, स्मॉल सी से दिखाएंगे। फिर उसी तरह से मूड शब्द जो है ये भी किसी से नहीं मिल रहा, तो ये तीनों से अलग है, यानी ये डी कहलाएगा। तो C D C D, heart को सी कहा तो पार्ट को भी सी कहेंगे, मूड को डी कहा तो रूड को भी डी कहेंगे। तो rhyming scheme of the poem क्या हुआ, A B A B C D C D. So this is all about this video. Thank you so much. I hope you enjoyed it a lot. Jai Bharat.